नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको कब्ज के बारे में बताएंगे। कब्ज यूं तो छोटी समस्या लगती है और इस कारण लोग इसे काफी नजरअंदाज भी करते हैं, लेकिन इसे छोटी समस्या समझना सेहत के साथ खिलवाड़ करना है। आप पेट से जुड़ी इस समस्या को ज्यादा समय तक नजरअंदाज करते हैं तो यह सेहत के लिए घातक साबित हो सकती है। कब्ज के कारण जो कि पेट से संबंधित है, इससे प्रभावित होने वाले लगभग 72 रोग को आपके लिए बिना बुलाए मेहमान की तरह बना रहे हैं। समय रहते जाग जाइए और कब्ज को दूर भगा दीजिए। दोस्तों, देश के लगभग 20% लोग कब्ज से पीड़ित हैं। इनमें से 14% वो लोग हैं जो शहरों में रहते हैं। शहर का रहन सहन, कुछ भी खा लेने की आदत और मजबूरी, घटते शारीरिक श्रम आदि ने कब्ज को इनके जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया है। आइए कब्ज को थोड़ा करीब से समझते हैं और जानते हैं, क्योंकि जब पेट ठीक रहेगा तभी जीवन की गाड़ी भी ठीक से चलती। दोस्तों, खाने में आपको इन चीजों को जरूर शामिल करना चाहिए अगर आप कब्ज से बचना चाहते हैं। कीवी, शकरकंद, पिस्ता, अखरोट, बादाम, मूंगफली, नाशपाती, स्ट्रॉबेरी, जामुन, अलसी के बीज, ब्रोकोली, दूध और दही। बीमारियों की आशंका। दोस्तों, यदि आपको लगातार 3 महीने से कब्ज है तो यह कई दूसरी बीमारियों का कारण हो सकती है। kabaj hone ke karan। कब्ज कई तरह का होता है, जैसे कभी कभार होने वाला कब्ज, यात्रा या उम्र से संबंधित कब्ज। कब्ज में हमारी आंतें मल को छोड़ नहीं पाती, ऐसा कई वजह से हो सकता है। मसलन खान पान में अचानक आया बदलाव, यात्रा, उम्र, गर्भावस्था आदि। खान पान में किसी भी तरह का बदलाव कब्ज का कारण बन सकता है, जैसे अचानक बहुत ज्यादा तेलीय खाना खाने से या वजन घटाने के लिए खाने पर कंट्रोल करने की वजह से भी कब्ज हो जाता है। इसके अतिरिक्त यदि आप बहुत ज्यादा वसा युक्त चीजें पसंद करते हैं या शराब और कॉफी पीते हैं तो भी आप कब्ज के शिकार हो सकते हैं। कुछ लोग बहुत कम पानी पीते हैं। ऐसे लोग मानते हैं कि दिन में 2 गिलास पानी पी ले तो भी उनका काम चल जाएगा, लेकिन इससे हमारे पाचन तंत्र और शरीर की जरूरतें पूरी नहीं होती और कब्ज उनका परिणाम होता है। क्या आप रोजाना कसरत करते हैं? रोजाना न सही, सप्ताह में 4 दिन तो करते ही होंगे। नहीं, पाचन तंत्र के बिगड़ने या कब्ज होने की यह सबसे बड़ी वजह है। शारीरिक व्यायाम के अभाव में हमारा मेटाबॉलिज्म खराब हो जाता है। मेटाबॉलिज्म के कमजोर पड़ते ही हमारी पाचन क्रिया भी गड़बड़ हो जाती है। कुछ दवाइयों के सेवन से भी कब्ज हो जाती है। ज्यादातर मामले पेन किलर की वजह से देखने को मिलते हैं। कुछ विटामिन और आयरन की खुराक से भी आपको इस समस्या से का सामना करना पड़ता है। ऐसे में आपको डॉक्टर की राय जरूर लेनी चाहिए। दोस्तों, साधारण से दिखने वाली परेशानी कई बार जी का जंजाल बन जाती है। कब्ज की बीमारी कुछ ऐसी होती है जिसमें बहुत सारे रोग आपके शरीर को लग जाते हैं, जिनमें से बहुत सारे बड़े बड़े रोग भी हैं, जैसे डायबिटीज़ आदि। तो आइए दोस्तों जानते हैं कब्ज को जड़ से खत्म करने वाले घरेलू उपायों के बारे में। triphala 20 ग्राम triphala रात को एक लीटर पानी में भिगोकर रख दीजिए। सुबह उठने के बाद triphala को छानकर उस पानी को पी लीजिए। इससे कुछ दिनों में कब्ज की शिकायत दूर हो जाएगी। छुहारा, कब्ज की समस्या पुरानी होने पर छुहारों का उपयोग करना चाहिए। इसके लिए एक कप दूध में दो तीन छुहारे डालकर उसे अच्छी तरह पकाएँ और सोने से पहले उसे पिएं। amrood amrood में काला नमक डालकर उसको खाने से कब्ज की पुरानी से पुरानी समस्या भी खत्म हो जाती है। ध्यान रखें, भोजन के बाद कभी भी amrood नहीं खाएँ। इसका इस्तेमाल केवल खाली पेट होने पर ही करें। दोस्तों, आपको इन चीजों पर भी ध्यान ज़रूर देना चाहिए, जैसे नींबू। नींबू हमारे शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। अगर कभी कब्ज हो जाए तो एक गिलास गर्म पानी में एक नींबू का रस और शहद मिलाकर पिए। दूध और दही कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए पेट में अच्छे बैक्टीरिया का होना भी बहुत अधिक ज़रूरी है। सादे दही से आपको प्रोबायोटिक मिलेगा, इसलिए आप दिन में एक से दो कप दही ज़रूर खाएँ। इसके अलावा यदि बहुत परेशान है तो एक गिलास दूध में एक से दो चम्मच घी मिलाकर रात को सोते समय पिएँ, इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। आयुर्वेद की मदद, सोने से पहले दो या तीन triphala टैबलेट गर्म पानी के साथ लें। आप triphala हार्ड बहेड़ा और आंवले से बना होता है, ये तीनों पेट के लिए लाभकारी होते हैं। triphala रात में अपना काम करना शुरू कर देता है। खाने में फाइबर, एक दिन में एक महिला को औसतन 25 ग्राम फाइबर की ज़रूरत होती है, वहीं एक पुरुष को 30 से 35 ग्राम फाइबर की आवश्यकता होती है। अपने पाचन तंत्र को दोबारा ट्रैक पर लाने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप हर दिन अपनी जरूरत के अनुसार फाइबर की खुराक ज़रूर लें। तो दोस्तों, आप भी इन उपायों को अपनाकर कब्ज की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।